Hey guys, this is Om and welcome to Civil Raja, your gateway to future. So guys, as you know कि हम मैंने एक सीरीज स्टार्ट की थी और ये सीरीज का लास्ट वीडियो होने वाला है जहाँ की हम लोगों ने जो भी चीज़ें पीछे पिछले सारे वीडियोज में मिस आउट की हैं उसको कलेक्ट कर लेंगे। एंड साथ ही साथ आज के सेशन में हम लोग मेनली फोकस करेंगे stair case के ऊपर, साथ ही साथ लिंटेल और छज्जा के भी डिटेल्स को स्टडी कर लेंगे और इस तरीके से आज हमारा जो सीरीज है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो आज है एपिसोड 8 और ये जो वीडियो है वो इम्पोर्टेंट होने वाला है साइट इंजीनियर्स के लिए, कॉन्ट्रैक्टर्स के लिए और कोई भी ऐसे पर्सन के लिए जो कि अपने घर का काम खुद से करवाना चाहते हैं। कंसल्टेंसी से हेल्प लेने के बाद अब वो साइट इंजीनियर को हायर नहीं करना चाहते हैं, तो आपके लिए वीडियो काफ़ी यूजफुल होने वाला है। ये कंप्लीट सीरीज आपके लिए काफ़ी यूजफुल होने वाली है और अगर आपको लगता है कि ये किसी और के लिए यूजफुल होने वाली है तो उनके साथ ये वीडियो शेयर कर दीजिएगा। अगर आपके लिए यूजफुल हो रही है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। साथ ही साथ अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि सिविल इंजीनियरिंग से रिलेटेड बहुत सारी इंफॉर्मेटिव चीजें इस लाइक पर्टिकुलर चैनल पे अवेलेबल हैं। तो हमारे चैनल का नाम है Civil Raja. इसे जल्दी से लाइक सब्सक्राइब करने के बाद जो बगल में बेल आइकन है उसे प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशंस अच्छे से मिलते रहे। ओके, तो चलते हैं आज के सेशन के ऊपर और देखते हैं कि आज के पिटारे में हमारे पास क्या-क्या है। तो आप जैसा कि जानते हैं कि हम लोगों ने ऑलरेडी सारी चीज़ों को स्टडी कर लिया है, जैसे कि हमारा फुटिंग का डिजाइन हो गया, उसके बाद हमारे पास कॉलम का डिजाइन हो गया, then आ गए थे हम लोग लाइक प्लिंथ बीम पे, फिर उसके बाद डिटेलिंग करी हम लोगों ने प्लिंथ बीम की, उसके बाद आता है रूफ बीम का और उसकी डिटेलिंग्स के बाद हम लोगों ने स्लैब की डिटेल्स को पढ़ा था। अच्छा, पिछले सारे वीडियोज में आपसे माफ़ी चाहूँगा कि एक जगह थोड़ा सा मैंने एक्सप्लेन करना छोड़ दिया था कि हम लोग का जो स्लैब का डिटेल है उसमें मैंने लाइक uh, सारी चीज़ें तो कवर की, एक चीज़ यहाँ पे कवर करना भूल गया। इस पर्टिकुलर पोर्शन में जहाँ की आप स्लैब 6 देख रहे हो, यहाँ पे हमारे पास क्या है, यहाँ पे हमारे पास है stair case. ओके, तो stair case के पोर्शन में यहाँ पे स्लैब की डिटेल्स को दिया गया है, लेकिन नॉर्मली क्या होता है कि stair case पे जहाँ होता है वहाँ पे वैकेंट होता है और हेडरूम के ऊपर ही हमारा जाके जो स्लैब है वो कंस्ट्रक्ट किया जाता है। तो इस पर्टिकुलर ड्राइंग में ये चीज़ अलग से नहीं दिखाई गई है, तो उसके लिए आपको ये समझना होगा कि अगर ऐसा कभी कुछ होता है कि ये कोई चीज़ आपको इस तरीके से शो नहीं की गई है, तो वैसे सिचुएशन में आपको क्या मानना है। इस सिचुएशन में आपको ये मानना है कि भाई साहब हमारे पास जो स्लैब का डिटेल यहाँ पे दिया गया है, सेम स्लैब का डिटेल हम लोग का हेडरूम के ऊपर यूज किया जाता है। ये एक क्वाइटली अंडरस्टूड बात है कि सेम चीज हम लोग को हेडरूम के ऊपर यूज करना है, अदरवाइज इसमें कुछ होगा नहीं। जो हमारे जो स्ट्रक्चरल इंजीनियर है वो बेसिकली इसी तरीके से डिजाइन करते हैं एंड सेम डिजाइन का जो डिटेल है वो एक सिंगल से अलग शीट बना के आपको दे देंगे। वो शीट बनाया भी कैसे जाता है वो भी आप, आपको दिखा देता हूँ, ताकि अगर आप AutoCAD पे भी नए हैं तो आप उसको भी समझ जाएंगे। ओके, चलिए मैं आपको यहाँ से ये चीज़ भी सिखाई देता हूँ। यहाँ से हम लोग को बस यहाँ पे कॉपी कर लेना है। ओके, आई होप कि सारी चीज़ें यहाँ पे कॉपी हो गई होंगी। देन हम लोग को यहाँ पे जाके ऑर्थो को ऑन कर लेना होता है एंड उसके बाद हम लोग शीट को यहाँ पे प्लेस कर देते हैं। ओके, तो ये बहुत ही अच्छे से यहाँ पे शीट जो है वो प्लेस हो गया। देन अभी इस शीट की हमें ज़रूरत रहेगी नहीं और उसके बाद आप देख सकते हो क्या करना होता है। हम लोग को यहाँ से सिंपली इसे कॉपी करना है, यहाँ पे प्लेस कर देना है। ओके, तो इस तरीके से हमारा स्लैब जो, जो है यहाँ पे प्लेस हो जाता है एंड उसके बाद जो बाकी की डिटेल्स है वो हम लोग को डिलीट कर देनी होती है। जैसे कि पहले तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से स्लैब का जो डिटेल है इस पर्टिकुलर एस सिक्स के लिए, एस सिक्स के लिए हम लोग यहाँ से डिलीट कर देंगे। जो भी डिटेल्स थी यहाँ से डिलीट कर देना है, क्योंकि यहाँ पे कोई भी स्लैब जो है वो नहीं रहेगा। ओके, क्योंकि ऑब्वियसली ये stair case का पोर्शन है। अगर आपके लिए अंडरस्टूड है so well and good, otherwise जो, आ, लाइक आपका स्ट्रक्चरल इंजीनियर है वो कुछ इस तरीके से इसको क्लियर करके आपको दे देगा। ओके, देन इसको ज्वाइन कर देंगे। ओके, ये इस तरीके से यहाँ से ज्वाइन हो जाएगा। ओके, आई होप कि लाइन जो है वो अभी भी सही है। कंट्रोल जेड जेड, अदरवाइज हम लोग सिंपली एक लाइन को ड्रॉ भी कर सकते हैं। ओके, लाइन जो है वो सही ही जा रही थी हम लोग की, यहाँ पे बीम का साइज ऐसा है। ओके, नेक्स्ट आ जाते हैं कि हम लोग को इस पर्टिकुलर ड्राइंग में क्या करना होगा। इस पर्टिकुलर ड्राइंग में हम लोग को स्लैब का जो बाकी, आ, चीज है वो यहाँ से रिमूव कर देना है। ठीक है, स्लैब की बाकी डिटेल्स को रिमूव कर देना और ये हमें हर स्लैब के लिए करना पड़ेगा। तो ये थोड़ा सा टायरिंग वर्क हो जाएगा, लेकिन मुझे ये करने में ज़्यादा टाइम लगेगा नहीं। सो मैं आपके लिए यहाँ पे कर देता हूँ ताकि आपको एक क्लियर आइडिया लग जाए चीज़ों को किस तरीके से करना होता है। ओके, सो कभी-कभी इस तरीके से जब हम लोग डिलीट करते हैं तो कुछ लाइंस जो है वो रह भी जाती हैं। ओके, और इस तरीके से प्रिसाइज डिलीट अगर करने जाएँगे तो हम लोग का बहुत ज़्यादा टाइम चला जाएगा। ओके, तो ये सारी चीज़ें होती हैं हमारे प्रैक्टिकल लाइफ में। एंड, uh, कभी-कभी करेक्शंस करने पड़ सकते हैं, जैसे कि राइट नाउ मुझे करने पड़ रहे हैं। हालाँकि ये इम्पोर्टेंट नहीं है, ऑलरेडी एक फाइल जो है वो क्लाइंट को सबमिट हो चुका है। सो मैं इसे कर दे रहा हूँ ताकि आप लोग को समझने में कोई दिक्कत ना हो। Okay, then it's better to work in zero layer, क्योंकि अगर मेरे से बाय मिस्टेक कोई लाइन डिलीट हो जाती है तो मैं उसको यहाँ से इजीली रिकवर कर सकता हूँ, राइट। तो आपको सिंपली यही नोटिस करना है कि इस पर्टिकुलर स्लैब को छोड़ के बाकी सब जगह हम लोग के पास स्लैब जो है रहे नहीं रहेगा, बाकी किसी जगह नहीं रहेगा। ओके, तो मैं इसे क्विकली कर लेता हूँ, बस कुछ मिनट और। हम लोग को एक और बात को ध्यान रखना है कि गलती से भी हम लोग ग्रिड लाइन को ना डिलीट कर दें। ओके, अदरवाइज उसको फिर रिकवर करने के लिए अलग से मेहनत करनी पड़ेगी। ओके, एंड इन केस आपसे बाय डिफॉल्ट कोई लाइन ऐसी सिलेक्ट हो जाती है जो आप नहीं सिलेक्ट करना चाहते थे, तो आप उसको शिफ्ट प्रेस करके आराम से डीसिलेक्ट कर सकते हैं। ओके, जैसा कि मैंने अभी-अभी किया था। एंड अगर आपको लग रहा है कि बार-बार आपका इस तरीके से ग्रिड लाइन जो है वो सिलेक्ट हो जा रहा है, सो do not worry, उसको हम लोग आगे कन्वीनियंटली डिसलेक्ट भी कर सकते हैं। ओके, वो भी मैं आपको करना बत-, उसका जो ट्रिक है वो भी बता दूँगा। सो हम लोग को क्या करना है, सिंपली उसको सिलेक्ट करके रिमूव कर देना है। That is the simplest trick that we can use over here. अब क्वेश्चन है कि कहाँ से डीसिलेक्ट करना है, ठीक है, तो वो भी अभी एक दो मिनट में क्लियर हो जाएगा।
So we are almost done with this. Okay, अब है डीसिलेक्शन। सो डीसिलेक्शन कुछ इस तरीके से होगा, आपको शिफ्ट प्रेस करना है एंड बाहर से ग्रिड लाइंस को डीसिलेक्ट कर देना है। Okay, then just press delete and then come to this double mesh thing, delete this one also. If you have any lines left out like this, then you can simply clear them out. Okay, so these were the lines that were showing that okay, this has to be, uh, like, uh, gone, gone into the extension point. Okay, so आप देख सकते हो बहुत ही कन्वीनियंटली ये सारी चीजें यहाँ पे सिलेक्ट हो गई and we can delete it now. एक और चीज़ यहाँ पे एक्सीडेंटली डिलीट हो गई थी जो I don't know आपने मार्क किया या नहीं किया, वो ये था कि हम लोग का यहाँ पे एक लाइन जो है बीम के लिए था वो डिलीट हो गया था। उस लाइन को मैं ड्रॉ कर लेता हूँ क्योंकि वो प्रॉपर ट्रिमिंग की गई होगी इसमें, ऐसा मैं लाइक इमेजिन कर रहा हूँ। एंड, uh, नेक्स्ट जो है वो हमें क्या करना था, ये कॉलम का जो मार्किंग है वो डिलीट हो गया है, तो हम लोग को यहाँ से बस देख लेना है कि ये कौन सा कॉलम था। ओके, तो ये सी टू है, तो हम लोग को बस नेम सी टू यहाँ पे प्रोवाइड कर देना है, सी टू और C two copy from this end to this end. इस तरीके से डबल सिलेक्शन के साथ कॉपी करेंगे तो दोनों ही जगह एग्जैक्टली वो पहुंच जाएगा। ओके, I guess आपको ये बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से यहाँ पे काम किया गया है। एंड, uh, अगेन मैं आपको डायमेंशन रीड आउट करना बता देता हूँ। जो टॉप का रेनफोर्समेंट होता है वो थर्टीन हंड्रेड आएगा, उसके बाद क्रैंक बार आएगा एंड उसके बाद ये लास्ट तक चला जाएगा। Then उसी तरीके से अपोजिट में भी सेम रहेगा, सेम डायरेक्शन, बस डायरेक्शन अपोजिट हो जाएगा। और यहाँ पे वर्टिकल है तो नाइन फिफ्टी का यूज किया गया है। ओके, I guess आपको ये चीज़ क्लियर हो गई होगी। तो ये था हमारा पिछले पोर्शन से बचा हुआ लाइक पिछले वीडियो से बचा हुआ पोर्शन। अब आज की वीडियो में हमें क्या करना है, रेनफोर्समेंट की ड्राइंग को पढ़ना है। तो रेनफोर्समेंट का जो सॉरी जो stair case का <laughs> ड्राइंग है वो पढ़ना है, और stair case का जो हमारा यहाँ प्लान है, ठीक है।
वो I guess इसमें अवेलेबल नहीं है, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ। ये एक हमारा डॉग लेग stair case था जो इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट में यूज हुआ था। और इसकी अगर सेक्शंस की बात की जाए तो यहाँ पे जो मेंशन किया गया है वो है राइजर, जो कि हाइट होता है एक पर्टिकुलर स्टेप का जिस पर हम लोग पैर रखते हैं, और उसका जो लाइक पर्टिकुलर विड्थ होता है वो होता है हमारा ट्रेड। और ये जो लंबा वाला पोर्शन होता है stair case में होती है हमारी लैंडिंग। यहाँ पे जो राइजर है वो 150 है मार्क एंड जो ट्रेड है वो 250 है, यानी कि 6 इंच राइजर है और 10 इंच का हमारा ट्रेड है। एंड ये जो ड्राइंग है वो स्केल के बेसिस पर नहीं बनाई गई है क्योंकि यहाँ पे प्रॉपरली हमें सिर्फ मार्किंग ही करना था। नेक्स्ट जो है वो है हम लोग का reinforcement details of the section. So अगर हम लोग लाइक stair case में सेक्शंस काट, काटेंगे तो हम लोग को किस तरीके का रेनफोर्समेंट डिटेल देखने को मिलेगा वो समझ लेते हैं। तो बॉटम में जो रेनफोर्समेंट है वो है हमारा ten T at the rate hundred centre to centre, जो कि स्लैब से काफी ज्यादा क्लोज है, यानी कि stair case में स्लैब से ज्यादा रेनफोर्समेंट इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट में यूज हो रहा है। ये बॉटम में है, यानी कि यही इसका मेन रेनफोर्समेंट होगा। और आप देख सकते हो कि यहाँ से इस तरीके से जाता है और टॉप में चला जाता है। टॉप में आ, जो मेन रेनफोर्समेंट है वो यहाँ पे आ, ये वाला है, ओके, ये वाला पोर्शन है, ठीक है। और उसके बाद है कि ये जाके एक्सटेंड होके कितनी दूर तक जाने वाला है, तो ये 450 के डिस्टेंस तक जाने वाला है, ओके। नेक्स्ट यहाँ पे भी एक 450 से स्टार्ट होगा और उसके बाद टॉप में चला जाएगा और इस तरीके से रेनफोर्समेंट का बाइंडिंग हम लोग का होने वाला है जो कि लैंडिंग के एंड तक जाएगा, ओके। Then आ जाता है हम लोग का बीच में जो डिस्ट्रीब्यूशन बार है वो कितने के होंगे, वो है ten T at the rate 150 centre to centre. तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे स्पेसिंग जो है डिस्ट्रीब्यूशन बार्स की ज़्यादा है, यानी कि डिस्ट्रीब्यूशन बार्स पे जो है वो कम लोड को काउंटर कर रहे हैं एंड उसका एक जो रेनफोर्समेंट है वो हम लोग को वहाँ पे कम चाहिए। कम रेनफोर्समेंट अगर हमें कहीं चाहिए होगा तो हम लोग बार के डाया को नॉर्मली चेंज नहीं करते हैं, वहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, स्पेसिंग को बढ़ा देते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे हमें और कम रेनफोर्समेंट की जरूरत थी तो हम लोगों ने यहाँ पे टेन टी को यूज किया, यानी कि सेम डाया के बार को यूज कर रहे हैं लेकिन स्पेसिंग कम करते हैं। यहाँ पे स्पेसिंग कितनी है, two hundred centre to centre, okay. तो इस तरीके से हम लोग को सब जगह देख लेना है। यहाँ पे भी जो डिस्ट्रीब्यूशन बार्स है वो हमारे कितने हैं, eighty at the rate two hundred centre to centre हो गया, ओके। अब आ जाते हैं हम लोग का लाइक अगर आपका stair case से कोई भी कंफ्यूजन रहा होगा तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, मैं उसके लिए फिर से एक वीडियो बना दूंगा, ओके। अगर आपको इस पर्टिकुलर स्ट्रक्चरल ड्राइंग की रीडिंग की सीरीज को इंग्लिश में चाहिए तो आप उसके लिए भी कमेंट कर सकते हो या फिर मुझे पर्सनली WhatsApp कर सकते हो। मैं ट्राई करूंगा कि इंग्लिश में भी एक सीरीज लेके आ जाऊं ताकि इंडिया के हर एक पार्ट में एंड वर्ल्ड के हर एक पार्ट में लोगों को स्ट्रक्चरल ड्राइंग जो है वो रीड आउट करना आ जाए। अब आ जाते हैं यहाँ पे डिटेल्स ऑफ छज्जा। छज्जा में हम लोग को क्या होता है, छज्जा में जहां भी होगा वो बीम से सपोर्टेड होगा और ये जो बीम होगा वो उसमें रेनफोर्समेंट कितना होगा, तो मे सॉरी यहाँ पे जो मेन बार है वो हमारा टेन टी का सिक्स बार्स लगेगा एंड यहाँ पे ये हम लोग का लिंटेल के पास का एरिया है, ठीक है, लिंटेल से जो छज्जा निकलता है उसका है। और इसका जो स्टिरप्स है वो हो जाएगा हम लोग का, या फिर शियर रेनफोर्समेंट बोल लो, वो हो जाएगा eighty at the rate one fifty centre to centre, यानी कि वन फिफ्टी एम एम के डिस्टेंस पे सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस लेके हम लोग को स्टिरप्स को प्लेस करना है। एंड इसमें जो लाइक मेन Reinforcement या फिर ऑल थ्रू Reinforcement है वो हमारा कितना है, six into ten T, okay, यानी कि टेन एम एम डाया का छः बार हम लोग का यहाँ पे यूज होने वाला है। इसका जो थिकनेस है वो हमारा वन फिफ्टी एम एम रहने वाला है और ये हमारा टू फिफ्टी एम एम ऐसा रहेगा, यानी कि सिक्स इंच इसका डेप्थ रहेगा, टेन इंच, टेन इंच इसका विड्थ रहेगा। उसके बाद छज्जा जो है फोर फिफ्टी एम एम तक निकल सकता है। फोर फिफ्टी एम एम को अभी अगर आप कन्वर्ट करना चाहें तो मैं एक मिनट में कन्वर्ट करके बता देता हूँ आपको। Four fifty divided by twenty five point, sorry twenty five कर देते हैं अभी के लिए, 25.4 भी कर सकते थे वैसे तो एग्जैक्ट निकालने के लिए। तो ये मान लीजिए 18 इंचेस हो जाता है। तो 18 इंचेस तक, 18 इंचेस का मतलब होता है कि वन एंड हाफ फीट का आप छज्जा आराम से निकाल सकते हो। ओके, उसके बाद आ जाता है हम लोग का लिंटेल। अच्छा, यहाँ पे छज्जा में जो रॉड लगा है वो भी हमारा एट आई गेस यूज किया गया है। चलिए अभी आ जाते हैं हमारा डिटेल ऑफ लिंटेल। लिंटेल का जो डिटेल है वो तो सेम ही है जो हम लोग का यहाँ पे बीम था। ओके, एंड देन ऑब्वियसली यहाँ पे सब कुछ सेम ही यूज किया गया है। तो गाइस इसी के साथ हम लोग की ये जो सीरीज थी ड्राइंग रीडिंग की, जो हम मैंने हिंदी में स्टार्ट की थी, ये कंप्लीट होती है। अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिए, मैं जल्दी से ट्राई करूंगा कि उसका आंसर दे सकूं। अगर छोटा सा क्वेश्चन होगा तो कमेंट में आंसर कर दूंगा, अदरवाइज उसके लिए एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा और उसका लिंक जो है कमेंट में दे दूंगा। अगर आपको अपने घर का कंप्लीट स्ट्रक्चरल ड्राइंग बनवाना है हमसे तो आप मुझे कनेक्ट कर सकते हैं। मेरा नंबर है eight four three three two four eight eight six four. अगर आपको professional training चाहिए इन पर्टिकुलर चीज़ों को से रिलेटेड, या फिर मेरे डिस्क्रिप्शन में आपको बहुत सारे कोर्सेज मिल जाएंगे, उनमें से किसी चीज़ पे पर्टिकुलर training चाहिए तो आप मुझे अप्रोच कर सकते हैं। मेरा नंबर सेम ही है। ओके, एंड ये डिस्क्रिप्शन में आपको मिल भी जाएगा। आई होप ये सीरीज आपको पसंद आई होगी एंड uh, आप नेक्स्ट सीरीज किस चीज़ पर चाहते हैं वो भी मुझे ज़रूर सजेस्ट करें ताकि मैं आपके लिए नेक्स्ट सीरीज जल्दी से जल्दी लेके आ सकूँ। Okay guys, so that was all for today. See you in the next session. Till then take care, bye bye.